भूमी अधिगरहन हुआ है और उसका कोई इस्तेमाल नहीं हो रहा है उसका और जो माता जी ने मुद्दा उठाया है कि जब बार आती है तो हम लोग सब बार पीडित हो जाते हैं हमारे घर में पानी आ जाता है आंधी की वज़े से हमारा फसल गिर जाता है और कोई करके आई और बार पीडितों को मुआपजा देने का कानून लेकर करके आई है लेकिन जो नई सरकार है यह किसान विरोधी सरकार है इसलिए यह जो भारत जोरो न्याय यात्रा है इसमें हम पांच न्याय की बात कर रहे हैं युबा का न्याय नारी का न्याय भागिदारी का नाय और मजदूर का नीया कितने परकाल का नया है अंशार फिर ने अरह उसमें से एक सबसे जरूरी नैया हैं हुआ और और लाहर जीने बोला है याल रखेगा उन्हूमी अधिगरन हुआ है और उसका कोई इस्तेमाल नहीं हो रहा है उसका और जो माता जी ने मुद्दा उठाया है कि जब बार आती है तो हम लोग सब बार पीडित हो जाते हैं हमारे घर में पानी आ जाता है आंधी की वज़े से हमारा फसल गिर जाता है और कोई मुआपजा नहीं हो तीनों मुद्दे पे राहुल जी ने आपको आश्वाशन दिया है कि हम इस मुद्दे को उठाएंगे तो मेरा कहना है कि जो भी राजनेता किसानों की जमीन की रक्षा करने की बात करेगा उस पर 24 गंटा मीडिया का आक्रमन शुरू हो जाएगा सही बात है अब यहां पर यह आपका SSB का है कानून के मुताबिक अगर यह जमीन इस्तिमाल नहीं की गई तो पांच साल के अंदर आपको वापिस मिल दे आनी चाहिए यह कानून है मगर यहां पर हिंदूस्तान की सरकार जमीन अधिकरन बिलके कानून को तोड़ रही है तो मैं यह आपके लिए जरूर पार्लिमेंट में उठा सकता हूँ मैं यह गैरंटी नहीं दे सकता हूँ कि मोधी जी उसके बारे में कुछ करें ना करें मगर मैं आपके लिए उठा तो सकता हूँ और मैं आपको आश्वासन दे सकता हूँ कि अगर हमारी सरकार आएगी तो एकदम यह जो आपका काम है हम करके आपको दे देंगे किसानों को चारों और से घेरा जा रहा है आपकी जमीन चीनी जा रही है आपसे जमीन ली जाती है अदानी जी जैसे बड़े बड़े उद्योग पतियों को फ्री में तोफे जैसे गिफ्ट में दी जाती है दूसरी तरफ से खाद, बीज इन चीजों में आप से आप पर दबाव डाला जाता है आप से पैसा चीना जाता है और फिर नरेंद्र मोधी जी ने सबसे बड़ा काम करने की कोशिश की वो तीन कानून ले आए काले कानून ले आए और जो आपका था वो आपके नाप के सामने उन्होंने चीनने की कोशिश क अच्छी बात है कि देश के सारे के सारे किसान खड़े हो गए और वो पीछे नहीं हटे इसलिए आपकी मैं कह दूँ आपकी जान बच गई नहीं तो आप सब बरबाद हो जाते मेरी सोच है कि किसान देश की रीड की हड़ी है बेशक और अजीब सी बात है मगर अरब पतियों के 14 लाक करोड रुपे कर्जा माफ हो सकता है मालिया का कर्जा माफ हो सकता है अदानी का हो सकता है इन सब का हो सकता है मगर किसानों का कर्जा माफ नहीं हो सकता आपने क्या गलती किma है? ठीक है? अगर किसी का माफ नहीं करना अगर किसान का करजा माफ नहीं करना तो फिर उनका भी नहीं होना चाहिए? ये अन्याय की हो रहा है कि उनका 14 लाग करोट माफ हो रहा है और जब आप आते हो आप कहते हो भाई हमारा भी कर दो सरकार आपसे कहते हैं हम तुमारा नहीं करेंगे तो न्याय होना चाहिए अगर उनका हो रहा है तो फिर इनका भी हो और अगर इनका नहीं हो रहा तो फिर उनका नहीं हो सही बात है न? तो मेरी सोच है कि हिंदुस्तान के हर नागरिक की कम से कम protection होनी चाहिए मतलब पिछले चुनाओ के पहले हम एक योजना लाए थे नियाई योजना जिसमें हमने कहा था हर गरीव व्यक्ति के bank account में चाहिए वो मजदूर हो किसान हो हर परिवार के bank account में हम कम से कम सरकार कम से कम पैसा डालेगे डायरेक्ट bank account में पैसा डालेगे तो अगर हम किसानों की रक्षा नहीं करेंगे अगर हम किसानों की रक्षा नहीं करेंगे चाहिए वो MSP की बात हो कर्जा माफी की बात हो सही दाम दिलाने की बात हो अगर किसान और आज सच्चाई है कि जो किसान के दिल में जो डर है उसको सरकार मिटा नहीं पा दी और किसान ने सरकार पे पूरा का पूरा भरोसा खो दिया मगर मैं आपको यहां यह कहने आया हूँ कि हमारी कोशिश रहेगी कि जो आप भरोसा खोएं है वो एक बार फिर आप हमारी सरकार पर भरोसा करें और हमने देखिए हम मैं मैं कोकले शब नहीं बोल रहा हूं मैं कोकले शब नहीं बोल रहा हूं 72,000 करोर रुपए किसान का हमने कर्जा माद किया था याद रखिया आप सही जमीन अधिकरन बिल हम लाए थे 36 गड़ में जब हमारी सरकार थी राजस्तान में हमारी सरकार थी हम किसानों को सही दाम देते थे तो हमने काम करके दिखाया है और आने वाले समय में भी हम काम करके दिखाएंगे यह जो आपने यह जो आपने सवाल उठाया है मैं इसके बारे में पार्लमेंट पर बोलूँगा और मैं आपको गैरंटी देता हूं जैसे हमारी सरकार आएगी हम कानून को यहां लागो कर दो